है यो अडिजबल टीमेट्स आप सभी का स्वागत है पोकीमोन अन्माउंड के एक और नए अपिसोड में आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और पिछल एपिसोड में हम लोग गए थे सिंडर वाल के उनों मोल्टरिस को बचाने लेकिन हम लोग नहीं बचा पाए रखा है और लेकिन पहले मैंने डिसाइड नहीं किया था कि मैं इसे अपने टीम में रखूंगा या नहीं रखूंगा लेकिन ये एक बहुत ये अच्छा पोकीमोन है इसका इवालिशन भी काफी अच्छा है और एक वाटर टाइप पोकीमोन की जरूरत भी है मुझे तो हा इस घर में चलते हैं और इससे बात करते हैं नौर्थन के बीटे एक्सप्रेस वेए और उसे बताना है कि चुपचप घर चल नहीं तो तेरा भाई तो चोड़ेगा नहीं लेकिन उससे पहले थोड़े एक्सप्लोड करते हैं इस टाउन को और बेकारा आदमी यह बहुत ही बेकारा आदमी यह कुछ मांगता हैं हमसे तभी है कुछ हल करें नहीं एं हाट स्केल जो के हम पास है नहीं थोड़े एक्स्प्लोड करते इस टाउन को I hope कि कुछ और घर होंगे यहां पे यह रहा है घर तो यहां चलते हैं और बात करते अंदर इससे बात करते हैं पहला बच्चे से My grandfather survived the meteorite strike lots of years ago. He even made a friend with the Pokemon that fell from the stars. 30 years ago, a large meteorite was hurtling towards Porius. The astronomers in Seaport City predicted that if it wasn't stopped, it would fall directly on Valley City, this city and all life living here. With great husk, we can our evocation of the city as we were about to make our escape through the KBT expressway, we heard the news. भाई साप, क्या खतर्नाक हाथा हुआ था था बारियस रिजन में 30 साल पहले. क्यों संसी हुँड, all was thought hopeless until he arrived. Aeros the legend, he arrived alongside Arceus and used a small Pokemon to teleport everyone to East Warrior safe from harm. He planned to attack the meteorite. Aeros our papa थे ना? Once he had transported everyone to safety to say that he rode on a Rayquaza. हमारे पापाने रेकवाजा पे राइट किया था and smashed into the meteorite. भाई ये खतर्नाक था, बहुत ज्यादा खतर्नाक था. The city was destroyed but arrows had saved a region. I will never forget the heroic act that man performed. भाई हमारे पापा सच में लेजेंडरी थे थे गेम के. तो चलो guys, जल्दी से खड़िद लेते हैं, देखते क्या क्या समान है इसके पास. मेरे पास पैसे तो ही, तो मैं potions, पहले pokeballs कितने मेरे पास? आठ pokeballs है तो इनफ है ये और खड़िदने की जरूरत नहीं. तो मैं पांच potions खड़िद लेता हूं और super potions, I think two, सही रहेगा, and कुछ रैपल्स सही रहेंगे, रैपल्स मैं दस खड़िद लेता हूं, ठेक है, नौ में चला गया, कोई नहीं, एक और मैं खड़िद लेता हूं, हां, दस हो गया रैपल, तो ये, अभी मेरे पास काफी सारे पैसे हैं, तो बात में मैं आके खड़िद सकता हूं, आट ये, अभी हमें जाना है के इवट सब्सक्राइब में, तो यू रह है यहूज के खड़िथ dispthree यहे वाल मत था क्सिते सब्सक्राइब क्राइब करे सब्सक्राइब युदा संपलूद इस डर्सपरा मैं का मैं आटसु तो ये चाल कर थे हैं stay, लिटर कृप आई तीज यू तेग ब्लाक आमर सिरियसलिया पमल यूर प्रिटी पोकिमॉन राइट तृट ग्राउट विट रेले लिए तो गया बैटल स्टाट ऊचुका है बलाक आम बोड के एक मिंबर से तो इसके पास कितने पोकिमॉन से तीन पोकिमॉन से पहला कर रहा है स्मोग बिल्कुल भी एफेक्टिव नहीं था लेकिन गैड़न पोईजन हो गया तो यह डैमेज दे सकता है हमें और यहां पर यह अपने आपको हर्ट करेगा सैंड टॉम से जिससे टैपिक फेंड हो गया वाव यह सही था और यहां पर एक्सपी काफी अच्छा म होग तो यह शायद से डैमेज देगा मुझे नहीं दिया बिल्कुल भी तो यहां पर गाइज गैड़न हर्ट कर रहा है अपने आपको बिकॉज वो पोईजन है तो मैं यूज़ करने वाला हूँ बाइट देखते बाइट से क्या होता यलो पे गया इसका है पी सही है और य अब इसका आखड़ी पोकिमोन आने वाला है जो कि कौन सा होगा मुझे नहीं पता और यहां पर आखड़ी पोकिमोन गडीमर है जिसका लेवल कितना होगा 20 ओके तो मैं यूज़ करने वाला हूँ फायर फैंग फायर फैंग से कितना डैमेज ओके गरीन पही है इसका हपी तो मड बॉम्ब यूज़ कर रहा है यह और यहां पर यलो पर चला गया है इसका इचपी और पॉइजन के वज़े से यह अपने आपको काफी डैमेज दे रहा है तो मैं पहले पोशन यूज़ करता हूँ हो सकता है यह फेंट हो जाए तो मैं रिस्क नहीं लूँगा इसलि हमने घ्रीमर को रहा दिया जिससे कि यह मैच अमने जीत लिया गाइस यह उसा गया लेवल 16 पे यह अची बात है और हमने अरा दिया ब्लैक एमबर गून को यहली बैट जोट गटो जोटो जोटो रही जोटो इसलिगाटर गून कोंट को पीए विछ कोई लाइड ये रहे वाइडार विटो इसे आंट इस तनल आहले हैं जिर को लिए पहले में आता हो जाएनग आता हूंद पर क्विबह मेरे ब्ल्स कालत अदिक नहीं है तो मिल ता है okay guys I am back और मैंने कुछ antidotes खड़िद लिये हैं क्योंकि यहां पर काफी साथे poison Pokemon's है जो कि काफी poison देते हैं poison Pokemon's poison नहीं देंगे sorry तो यहां पर मैंने 5 antidotes खड़िद लिये तो यह है exit see crater town तो आगे चलते हैं guys ओ यहां पर एक और battle guys मैं battle आपको show नहीं करूँगा क्योंकि battle काफी ज्यादा boarding है लेकिन मैं battle जरूर करूँगा क्योंकि थोड़ा सा EXP चाहिए मुझे तो चलो guys battle करता हूं इससे मैं okay guys जीत गए हम तो अब चलते हैं और जितनी भी battles होंगे मैं साड़े battles skip करूँगा तो एक और battle इससे भी skip करने वाला हूं हूं है चलो battle करते है okay guys ये battle तो हम जीत गए लेकिन मेरा औरा का HP देखो इतना सा बच गया था और यहां हमारा ओशा इवाल्व हो रहा है काफी जल्दी कली तो मुझे मिला था ये लेकिन आज इवाल्व हो रहा है तो सही है और हमारा ओशा कौन से Pokemon में इवाल्व होने वाला है आपको बताई होगा गाईज काफी famous Pokemon है तो finally guys हमारा ओशा इवाल्व हो चुका है बहुत जल्दी congratulations और ओशा इवाल्व इंटु डिवाट तो yes ये अच्छी बात थी तो अब चलते आगे guys और देखते कितने battles होंगे कोड बैटल तो चलो battle करता हूँ इससे भी मैं ओकी guys तो हम फिर जीत गए और मेरा गैडरन अपने आपको काफी ज्यादा डेमेज दे रहा है क्योंकि वो पॉईजन है तो मेरे पास anti dot era तो मैं anti dot use करता हूँ और उसका इस भी भाई साब इतना सा बच गया है मुझे पोशन यूज़ करना पड़ेगा मेरे पास super potion में नहीं है तो शायद potions यूज़ करने पड़ेगे काफी साड़े तो एक और एक और इतना काफी है मैं दू बचा के रखूँगा हो सकते है आगे चल के काम आ जाए और यहां पे battle नहीं करना मुझे battle नहीं करना और अगर मैं battle करूँगा तो पक्का मेरा gadon फेंट हो जाएगा इससे बात करके देखते हूँ मुझे साख हो रहा है वाट तो यू थिंग करते हैं इस बॉस से तो गाइस अभी बहुत ही जादा टब battle होने वाला है ओ इसका body देखो मस्त है तो ब्लैक एमबर जेम्स जो की ब्लैक एमबर का लीडर भी है भीज रहा है कॉफिंग लेवल 20 का और यहां पे मैं भीज रहा हूँ और sludge यूज यूज कर रहा है बस यह poison ना हो जाए हमारा गैर्डोन तो दिक्कत हो जाएगा तो मैं डूल चॉप यूज करता हूँ और इसका काम खत्म यास हमने हरा दिया कॉफिंग को जो कि इसका पहला Pokemon था और तीन बाकी इसके पास तो इसका दूसरा Pokemon कौन सा होने वाला है सेलंडाइट सेलंडीट क्या बोलते सेलंडाइट तो लेवल 21 का है और इसके लिए सैंड टॉम आई थिंक ठीक रहेगा ना तो येस एक ही बार में गया तो ये सही था और हमारे गैर्डोन ने काफी अच्छा एक्स प्रिएन किया औ पता नहीं मिनिमाइज तो मिनिमाइज यूस कर रहा है गरीमर इससे इसका भड़ जाएगा और मैं यूस करने वाला हो सैंड टॉम से कितना डैमेज ओके यलो पे गया यलो पे गया सही है और एसिट स्प्रे यूस कर रहा है गैर्डोन के ओपर जो कि I don't think जादा एफेक्ट और यहां पर यह ट्रैप्ट है सैंड टॉम के अंदर तो यहां वो डैमेज मिल रहा है उसको और यहां फाइनली ग्रीमर फेंट हो चुका है एक ही बाइट से और गाईस ओशा गया लेवल 19 पे तो यह सही बात है पिग इनाइट पिग इनाइट तो यह शायद से टैपिक का इनाइट विकसित रूप है ना तो मैं यूज करने ओप सैंड टॉम तो यूज देखते कितना डैमेज मिलता है इसे यल लू पे गया और सैंड टॉम और यूज रहूंगा मैं स्मोग हमने अवाइट कर दिया येस तो एक और सैंड टॉम यूज करते हैं ओके तो यहां I like ya, get a laugh on this, from now on our team's name is gonna be the black ship oh black ship buddy yeah we are taking on and your rough and tough name it's a wilder name for a wilder team the black ship ha that's awesome what you want something else kid my bro he is dead punk never quit it's all right as a favor to you forbid me I'll go with you so this is his brother I've told you time and time again bro quit trying to mess with the black amber I can't James you are my brother you mean everything to me and I can't let you go down this path any longer you claim you care about me but you really ain't got no guts bro you keep sending these trainers to harass me cause you are too scared to get your own hands dirty this kid ships got guts let me tell ya no one has ever wrecked me as good as he did I have renamed the black amber to the black ship after him so it's time for a fresh start the black ship and I are moving to Anderson city I hear the old gang that used to rent that joint cot ran out of town Darren Cranbull something or other now that city is reaped for the pickin by the black ship go ha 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 but James you can't just leave me all alone I thought about making you one of us too but I can't have someone who's so weak in my squad instead I've decided to let's save join our ranks welcome to the black ship kid all members could have a bike so take this we have a motorcycle that's a powerful motorbike all members of the black ship own you can press L to activate the turbo boost turbo boost this looks interesting to hear or you can take it easy in parallel looks up if you ever came in and this is city and this is city sorry you got caught up in all of that I may have lied when I told you I didn't hurt my brother in truth I knew he was the leader of the black amber and I knew that he was a big man but if he didn't tell me then I will not go and not get me a motorcycle so I am giving TM which is TM 98 work up the user roses itself to raise its attack and special attack stats ok yeah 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 when I get to see my brother then I will tell you mission is complete oh my post look at my post so guys this was today's mission and I have told you in the last episode that I will do gym battle but I haven't done it because my Pokemon's level was not special but before we have got motor cycle which I am going to use and look at guys oh let me see turbo boost and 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 on